नमस्कार, रादे रादे हरर महादेव, मैं आपका आचायर देव आज आपकी राशी पे बात करेंगे आप चित्रा में, स्वाती में विशाखा के प्रथम, विशाखा के तीन चर्णों तक आपने जन्म लिया है तो फिर आप तुला राशी में पैदा होगे हैं, बैलेंस की राशी है, तुला सुक्र की सरवाधिक खोटशूरत राशी, सुक्र सरवाधिक प्यार लुटाते हैं यहाँ पे मंगल, राहु और गुरु महराज के इनर्जी को लेके चलने वाले आप, तुला मतलब बैलेंस लिएकि आपकी राशी में ही सनी देव को उच्चता मिलती है, तो आप लोग बहुत महत्पून है सनी मतलब सेवा का काम करने वाले लोगों को भी आप सर चढ़ा लेते हो, उच्चता पुदान कर देते हो, और जो अपने हैंकार में चलता है, जुसको लगता है, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, ऐसे बिक्ति को आप नीच्चता पुदान कर देते हो, सूर नारायन आपके रास ने महत्त पुरून हैं आप, तो आज हम चर्चा करेंगे इस वीडियो पे कि गुरु महराज जो वक्री हो रहे हैं, 118 दिन के लिए, 4 सेप्टमबर से लेके 31 दिशंबर तक गुरु का वक्रत तो आपके जीवन में कहां, कैसे, क्या, कितना परिणाम देगा, तो चर्चा आ गुरु के वक्री पे आपको वीडियो यूटूब जिकत में मेरे अलावा बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, कोई डाउट नहीं है, कुछ लोग अच्छा ही बोलते हैं, इसमें डाउट नहीं है, लेकिन जितना डिटेल में मैं बता रहा हूं, इतना डिटेल में आपको नही वक्री होते हैं, ठीक है ना, और अभी मजे की बात ही है, कि गुरु वक्री, बुध वक्री, सुक्र वक्री, सनी वक्री, राहु की तु वक्री, तो कुल मिला के छे-छे ग्रा वक्री हो रहे हैं, ठीक, छे ग्रा वक्री हो रहे हैं इसमें, बहुत बड़ी बात है, नार्मल नवांस में गोचर कर रहे हैं, 3 अक्टूबर को यह दुती चरण में आएंगे जिसका नाम है कञ्या नवांस, 31 अक्टूबर को प्रथम पद अर्थाद सिंह नवांस में आएंगे, 27 नॉम्बर को स्वनी के चतुर्थ पद में प्रवेस करेंगे जिसका नाम है करकनवांस और 31 दिशंबर को यहीं पर मारगी होंगे करकनवांस में ही मारगी होंगे यहाँ गुरू का विजिटिंग कार्ड है अब गुरू कहा कैसे चल रहा है यह पूरा आपको पता हो गया नार्मल जगह आपको क्या मिलेगा चार सिप्टेंबर से लेके एक तिसमबर तक गुरू हो रहे हैं वक्री बस देखें आपकी रासी पे कम से कम साट से पैसट करोन लोग हैं सब के साथ एक जैसे घटना घटेगी क्या उत्तर आएगा नहीं घटेगी तुलारासी वाले ही कुछ लोग धनपती हैं और कुछ लोग बहुत कमजोर वस्था में हैं कुछ लोग बहुत सुंदर काम कर रहे हैं कुछ लोग फिल्म जगत में च्छाय हुए हैं कुछ लोग रील बनाने में में मुस्किल आ रही है ये इसी वज़ा से चुकि आपको नवांस में जाके क्लियर पता चलेगा किस ग्रह का बल मिल रहा है तो गुरु महराज आपके कुंडले में इस समय सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं जो कि दामपत जीवन के लिए परिशानी दे रहे थी किन्तो जैसे यहां पर वक्री होंगे वक्री होते ही इनका सभा में परिवर्दाना जाएगा हलाकि वक्री जो हमें जैसे वक्री को हम समझते हैं वैसा होता नहीं सूरे से एक निस्चित डिगरी पर ग्रह के जाने के बाद वो ऐसा दिखाई देता है कि वक्री हो गया लोट रहा है वक्री का मतलब slowly हो जाना वक्री का मतलब उल्टा हो जाना नहीं है तो सास्त्रकार ये कहते हैं कि जब ग्रह वक्री होता है तो अपने दूसरी रासी आपने पिछले भाव के फल को देने की कोशिस करता है तो आपके गुरु महाराज यहां पे जो परिशानी आ रही थी उस परिशानी से दूर करने का परिहार करेंगे उपाय करेंगे गुरु महाराज जो रिड रोग परिशानी मुकतमा वाजी थी उसको ठीक करने की कोशिस करेंगे मैरेज लाइफ में आई हुई परिशानी को ठीक करेंगे ठीक करने को दो कारण है एक तो गुरु मह बात माननी पड़ेगी इसलिए गुरु महाराज भरणी नशत्र में चल ले हैं आपके लगन के नशत्र में चल ले हैं और तुला नवांस में चल ले हैं इसलिए गुरुदेव आपका सपोर्ट ही करेंगे क्योंकि आप भी तो गुरु की रासी हो दैत्याचार की रासी हो दै जा नवांस आपके विदेश का घर है तो यहां पे आपको विदेश से लाव होगा तीके गुरू आपके खष्टेश है और गुरू आपके कुंड़ी में पराक्रमेस हैं तो पराक्रम की वज़ा से विदेश से लाव होगा पराक्रम की वज़ा से विदेश तक से लाव होगा या लंबी यात्राएं जो होंगी वो आपके लिए लाव कारी होंगी अच्छा है इसके बाद खिर वो आएंगे सिंग नवांस में सिंग नवांस क्या है आपके कुणली में लाव का नवांस है तो गुरु महराज लाव के नवांस में जाएंगे तो लाव ही करेंगे वैसे भ गर पे है मित्र बंद बांदों से सायोग प्रदान करेंगे ठीक इसके बाद गुरु महाराज फिर 27 नुवंबर को असुनीन चत्र के चतुर्थ पद अर्थात करक नवांस में आएंगे अब जो चतुर्थ भाव है चतुर्थ मने करक है करक आपके कुंडले में कहा है कर्मा भ करता हूँ जहां मुझे बड़पन मिलता है तो इसलिए यहां पे मुझे बेहतर करके जाना है तो गुरु बेहतर करके जाएंगे इसलिए यद्यप्याप के कुंडली में गुरु महाराज का जो रोल है वो बहुत अच्छा रोल नहीं होता गुरु आपके खर्ष्टेस हैं गुरु आपके तृतियस हैं किन्त वक्री होने के पस्चाथ ये अपने सुभा में परिवर्तन कर देंगे और परिवर्तन इसलिए करेंगे कि जो नवांस आपको मिलने हैं नवांस सुन्दर परिणाम देने वाला है देखें आप एसिया में रहते हैं रासी गया एक बड़ा और वुखंड है एसिया जैसा एसिया में आप पाकिस्तान में बंगला देश में इंडिया में चाइना में वर्मा में हर जगा कि सम्षमिधान अलग अलग है उस विधान के तहट आपको काम करना पड़ेगा इंडिया में ही है कहीं पे जो है दारुपीना लीगल है कहीं है लीगल नहीं है तो नवानस वो चीज़ बताता है कि कहाँ पर कौन सी रस्मियों को लेकि आपके ग्रह चलेंगे तो गुरु महराज को जो 요 नवानस का बल मिल रहा है इसलिए अब यह जो समय है चार सिप्टेंबर से लेके एक दिसंबर तक 118 दिन का समय सत्रों पे विजय प्राप्त करने के लिए हरियन रोग परिशानी पे विजय प्राप्त करने के लिए दामपत जीवन में आई हुई परिशानी को दूर करने के लिए लंबी यात्राओं से लाव प्राप्त करने के लिए तो गुरु महाराज स्रेश्ट लाव देने वाले हैं अज़ा करताओं वीडियो आपके लिए जानकारी के लिए अच्छा लगे तो मित्रों को सेर अवश्र करेगा कुष्राये सुष्राये मुस्टराये रादे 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 करते रादे